सितंबर करीब है और ये महीना iphone फैंस के लिए हर साल अहम होता है। अमेरिकी स्मार्टफोन कंपनी Apple हर साल सितंबर में अपना नया फ़ोन लॉन्च करती है। इस साल भी फैंस को काफ़ी उम्मीदें हैं और हो भी क्यों ना। जहां हम देख सकते हैं इस साल बाकी स्मार्टफोन कंपनियों ने अपने फ्लैगशिप फोन्स में काफ़ी नए और बेहतरीन फीचर्स ऐड किए हैं, जिनकी वजह से कंपटीशन और साथ ही साथ उम्मीदें भी काफ़ी बढ़ गई हैं। तो चलिए आज हम आपको बताते हैं कि इस साल आप नए iphone में क्या-क्या नए फीचर्स देख सकते हैं। तीन कैमरा लेंस। इस साल आप नए iphone में एक नया वाइड एंगल लेंस को भी जुड़ता हुआ देख पाएंगे, जो कि वाइड एंगल शॉट्स लेने के काम आएगा। हालांकि हमारी जानकारी के हिसाब से यह लेंस स्टेबलाइज नहीं होगा। वहीं आपको अगर लग रहा हो कि तीन कैमरा लेंस की वजह से फ़ोन का कैमरा बम्प और बड़ा हो जाएगा, तो इसकी भी चिंता ना करें। इसके लिए भी Apple ने अपने कैमरा सेंसर्स को छोटा और पतला करने की कोशिश की है। इस साल कैमरा 16 मेगापिक्सल का हो सकता है, जो कि पिछली बार के 12 मेगापिक्सल से ज़्यादा शार्प इमेज क्वालिटी दे पाएगा। सॉफ्ट ग्लास बैक। आईफोन्स अभी भी सबसे खूबसूरत फ़ोनों में से एक हैं, जिसको और खूबसूरत और मजबूत बनाने के लिए Apple सॉफ्ट ग्लास फिनिश वाले बैक का इस्तेमाल करेगा, जो फ़ोन की खूबसूरती और ग्रिप को बढ़ाने का काम करेगा। वहीं आप इस बार नए कलर्स में भी iphone को देख पाएंगे। Third generation face ID. Face ID को और तेज़ बनाने के लिए इस साल नए फ्लड एलिमिनेटर और इंफ्रारेड कैमरा को ऐड किया जाएगा, जो कि अब ज़्यादा वाइड फेस एरिया रीड करेगा, जिससे फेस रीड टाइम और तेज़ हो जाएगा और आप अपने फ़ोन को जल्दी अनलॉक कर पाएंगे। यह तेज़ तो हो ही जाएगा, साथ ही साथ ज़्यादा सिक्योर भी हो जाएगा। पर क्योंकि हम फेस आईडी की बात कर रहे हैं तो आप समझ ही गए होंगे कि इस बार भी हमें नॉच का सामना करना पड़ेगा और शायद फुल व्यू डिस्प्ले के लिए हमें अभी थोड़ा और इंतज़ार करना पड़ेगा। नया ई थर्टीन बायोनिक चिप और iOS 13। पिछले साल का प्रोसेसर ए ट्वेल्व बायोनिक काफ़ी तेज़ था, जिसे अपग्रेड के साथ इस साल और तेज़ पाएंगे आप, जहां पर इसके साथ हम अपडेटेड ऑपरेटिंग सिस्टम iOS 13 को भी देखेंगे। नए प्रोसेसर के साथ यह नया OS रैम मैनेजमेंट और बैटरी मैनेजमेंट पर काफ़ी ध्यान देगा, जहां हम कुछ नए एआई फीचर्स और डार्क मोड यूआई को भी जुड़ता हुआ देख पाएंगे। iphone स्मार्टफोन की दुनिया में प्रीमियम फ़ोन का टैग रखता है और यह टैग इसकी कस्टमर सेटिस्फैक्शन और फ़ोन की क्वालिटी की वजह से मिला है, जिसके कारण यह फ़ोन महंगा भी है। बहरहाल हम उम्मीद करते हैं कि इस साल iphone की कीमत में थोड़ी कमी आए, जो कि नामुमकिन सा ही है, क्योंकि इंडिया की ट्रेड पॉलिसी ही ऐसी है कि बाहर के देशों में iphone इंडिया के मुकाबले बहुत सस्ता मिलता है और यही वजह है कि iphone की पॉपुलैरिटी इंडिया में थोड़ी कम है। इंडियन स्मार्टफोन मार्केट्स में बजट और मिड रेंज फ़ोन्स का दबदबा है। वहीं apple का डेढ़ लाख का iphone अपनी जगह बनाने में अभी भी थोड़ा पीछे ही है। खैर, इन सब के लिए अब हमें apple के सितंबर की नोट इवेंट का इंतज़ार करना पड़ेगा।